जी , इस्काहिक कुछ चूटेंट्स नेक्स्ट लेक्ष्टर मॉर्फ फाइब वास्ट साइन्टीफिक नॉटेशन scientific notation क्या होता है अगर हम आप रहते हैं कि कोई भी एक वैल्यू है जो कि बहुत ही लार्ज वैल्यू होती है बड़ी वैल्यू हो यह बहुत चोटी वैल्यू हो तो इसको simply लिखने के लिए आप क्या करते हैं उसी पर निखने के लिए सिंप्ली वाइद के लिए 10 की पावर में लिखने के लिए तो 10 की पावर में किसी भी वैल्यू को लिखने के लिए है वान और तर्मियान को आप 10 की पावा में लिखते हैं जो कहते हैं सब्सक्राइब लिखा हुआ है इस तू सब्सक्राइब जिए आप लिखते हैं तो इसको आप लिख सकते हैं टेलेज की पावर में 62.75 मुल्टिप्लाइब आप यहां से पावर आप यहां से पॉइंट यहां से लास्न पावर यहां से आप लेफ साइट के बूप कर रहे हैं फिरी नमर आप लेफ साइड पे मुल्टिप्लाइब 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 लेफ साइड पे मुल्टि कि या इसको हम यह भी लिख सकते हैं कि एक सिक्सक्वाइं पॉइन का या बेगा लप साइट तेंडेज की पावर यहां देखें लास्ट पॉइंट लेफ्ट साइट देखें पॉइंट लूग करके जा रहे हैं और इसके जर्बर इसके में लिगा तो स्पीड आफ लाइट स्पीड आफ लाइट सी इस इक्वाल टू थर्टी एट वान टू अगुए यह तर्फी में इस नबर इस पर आपको लें सकते हैं यह स्पीड आप लिगा सकते हैं यह अपर यह लिंक दें सी इस इक वर यह नबर अगर इसको आपको इस तरह कुंसरें कि बहुत बड़ी वारिव है ऊण वारिवए सब्सक्राइब करते हैं तो आप प्रेट क्या आपने अपर प्रेट करें नहीं और नहीं कि आपके आपके पास यह ज़ीफा है तो आप राइट साथ ने पावर कितने पॉइंट राइट साथ ने पॉइंट से नोटेशन ने यूं लिख सकते हैं इसके साथ बीटा टॉपिक है वन पॉइंट सिस्ट टॉपिक है मैं रेकर सुनें कि यहां पे नाज़ा लिया लोगिक पोड़ कि दिया लेक्ट में प्रिक्षिंग के मैं यह इंस्टूमेंट आज़ा है पि Soo कुन इंस्टूमेंट निवाद करते हैं तो आज फिजिक्र कॉाンチटी विखा पॉन्टीज तो तो यह आज़ा हैं जिसको होगा करते हैं मैं इंस्टुमेट करते हैं यह तो सबसे पहले कर एक हम बात करते हैं तो इंस्ट्रुमेंट काँ से होते हैं लेंख मैय यह अज़िए इंस्ट्रुमेंट यह नहीं इस्ट्रुमेंट सबसे पहले और आप करते हैं तो आपके पासथा अप्रेट वूरों मिटियू कोई भी कोई अचा नियुक्त को बइयर करना है अब सरह करता है आप लिवाटी में अगर कोई भी आपने लेंध को रही अज़ता है उसके लिए चाहता है मेटरों आपके पास वन मीटर होता है यह आप कहसे है कि आपस हम जारे और हर और हर इंटीमीटर को अपने सब्सक्राइब कर सकते हैं या सब्सक्राइब कर सकते हैं यह के पाइब कर सकते हैं के आप सब्सक्राइब उसको भी हैं लिए अचे धर ये मैं किया जासता है सब्सक्राइब का आपकरते हैं तो दी हमिएर ने ने को गाएब कर द Mumbai कर दिया है जो इंद मानिद की जो कि अगर आपने लेंट को मैं मीटर एंड सेंटी मीटर में चाहता है तो इसके प्यादेट को यूज कि जाता है जो कि अगसलोगा आपस पाफ पुलिछेट की कमें कापमेंट की जो है जिसके इसके जो ही उखकरते हैं आपके वाव्य धैक तो मेरेंट की अपने जो इसके लीपूर संटिमिटर होती। गशना सेंच मेंड़ कि alve de चाहिस के जाने साथ शाध कोंड़ेंटर में तुझाए सेंच मेंटर मेंच मेंटर भी तो इसको हाने को सब्सक्राइब करना होता है इसके बाप इंतहाई इंपोर्टेंट नेस्ट आपके पास में लेंध में इंस्टुमेंट में अम बाद करते हैं अगर इसे भी कम लेंध को मेर तो उसके लिए एक इसे के आप एक सकते हैं कोई आपके साथ एक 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 स्केल है उसके आप लाइट वायर से यह इसका डायर करना है तो इसके लिए आपके हैं वर्मियर कैलिपर सबसे पहले हमाद करते हैं कि वर्मियर कैलिपर होता क्या है वर्मियर कैलिपर इस इस्टुनिट विच इस यूज़ तू मैयर दा लेंट अप टू वन मिली मीटर यह जिरो पॉइंट जिरो वन सेंटी मीटर अगर आपने यहां तक की वर्मियर करती है अब यह इन्स्टुमेंट विच इस यूज़ तू मैयर का लेंथ अप टू जिरो पूइंट जीरो वन सेंटी मीटर काड़ वर्मियर कैलिवर वर्मियर कैलिवर के आपके पास ऐस एडरी एंस्टूमेंट शूबि़ कि सी यह इस बही काजा कैवाज़ MMA यह बाइज़ घ्मींटर फ़कोंट इससी और अवज़ कम से कम मैयली उपएशे का सकता है приб weeds बहुत फकी और प् otherwise you find you पेज़ को मिल्यट आसकता है या 0.1 मिल्यमीटर की आफ़ाद यह आप जाता है यह बाद जाता है इसके बाद आप कंस्ट्रक्शन की बाद करते हैं इसके बाद चांस्ट्रक्शन इसके लिए आप वर्य केरिवर दिखाव देता हूं यहां पर आप आप लिए केरिवर मॉझूद है यह वर्य केरिवर वजूद है यहां पर आप लेखें से सफ़ाथ आपशन ही यहां इसके तुचेवर के लिएए एक आपके पास यह और ख़ी अपने के लिएसे इस और उरसमेश तो जावीर मॉझ। मॉझाशकर वर्य कि वाी यचिक ना के पास एक रिणिख्यज जा थाए तो जाते है एक आपके पास से फिक्स होता है और सेकेंड आपके पास मूवेबर होता है एक फिक्स जाके साथ जो रीडिंग मौजूद होती है जो स्केल मौजूद होता है इसको आप क्या कहते है में स्केल रीडिंग या में स्केल आपका जाता है और जो मूवेबर होता है इ 0.5, 1, 1.5, 2, 2.5, 3 हैंगे, इसको वजीद आप कहाते हैं, 0.05 mm पर काप में यह आप डिवाइब करते हैं, इच स्टेप 0.05 mm होता है, में स्केर रिने के उपर आपके पास वेली होती है, वो सेंटी मीटर नहीं होना है, आपके पास नहीं ही जबायते हैं, टोल तॉटल तुसकी लीए, अफैके इसके रिया है, Ovedis के इसको टाइपय पर फिक्रिख के माप डिया, और इसके पास हमस्की कंस्रुक्ष fascindrucky का पर नहीं है, इसव्भी एनके वर्षक इन क्या होती है? क्या क्या है का एक माईए या कोई बी मज़निय इन्सटुमेंट है और बड़िब वेलिइव कुछ और भी सुन करना या तो यहां से zero error को चेक करने के लिए यह किसी भी इंस्ट्रुमेंट की एक mistake होती है, एक गंती होती है, एक error होती है, एक unaccurate value लेता है, उसके जिसके सबसे पहरे वेक आपने क्या करना होता है, है कि इनके दोनों जास को आपस में आपने क्या मिरेता है, जो आइनका रेते हैं, तो यहां से अगर आप देखें, तो एक main scale reading है और एक one year scale reading है, main scale reading and one year scale, यहां से पिटम आपको करीब से दिखा सकूँ, यह आपके पास main scale reading है और यह second है, और यह second है, और सेकंड़ी वर्नियर स्केयर का और में स्केयर का जीरो है ये दोनों एक दूसरे के साथ लाई से कर रहे हैं तो फिर आप ये कह सकते हैं कि आप इस इस इंस्टुमेंट की जीरो एरर है वो जीरो कोई वैलिशो नहीं करा है हाँ यहां से अगर पॉजिटिव है लेट साइड पर या राइट साइड पर कुछ ने कुछ वैलिशो काता है फिर जीरो एरर मौजूद होता है उसके लिए इतने भी पॉइंट्स होते हैं नमबर आफ डिवियंट्स होती है नमबर आफ डिवियंट्स को आपने लीस्ट काउंट के साथ वैट्टी परहकर आदे जा होता है और यह वैलिशो आपके पास जीरो एरर मौजूद होती है अगर जीरो एरर आपके पास पॉजिटिव है तो जीरो कॉनेक्शन नेगेटिव होगी कि जीरो एर आपके पास पॉजिटिव मौ बॉल्ण है तो आप क्या करते हैं तो आपने वर्य को मैयर कैसे करना है? तो सबसे पहले आपने जीनो एलमेटर चेका देना है यहां अमारे पादे इंस्ट्रिमेंट मौलिटाइज में जीनो एलमेटर मौजूद है? नहीं है इसके बाद आपने क्या करना है? कोई भी एक लेंटर करेंगी है में स्क्राइब रिडिक सबसे पहले आपने सेंटी मीटर यहां कितरे सेंटी मीटर आपने इसके लिए काउंट करें यहां पर जो आप लाइस का रहा है तो वान तू तो फूंट वान तो थिरी वर फाइब पॉर और फाइब यहां से तो आपके पास में इर विडिक से कि वर्किंग आफ वर्नियर कैलिबर सबसे पेड़ा भी कैलिए में यह तिरू में आपके मास मुखनी सारा मटिरियल मौनुद है यहां से आपने राइट इटागे तो कुम्टिरिटी को रहता में स्केल रिटिंग 2.4 cm इसके पाद हम आते हैं वर्नियर स्केल रिटिंग को कैसे चैड़ करना है वर्नियर स्केल रिटिंग को चैड़ करने के लिए आप जिरू से स्टार्ट है जो कि में स्केल और वर्नियर स्केल की दोनों पॉइंट दोनों लाइन आपस में मीट कर रही है एक तुझ साथ करॉसाइड करें या पर्द करेंगे हैं यह आपके पास में स्केल है और यहां के पास यह यह कंदले और यह आपके पास यह वर्नियर स्केल है में स्केल हैं और ये आपके पास बन ये स्केल मौन है तो जिए लाईन के आपके साथ मुड़ कर रहा होता है इसको आप क्या कहते हैं यह नंब्र अफ डिवियंट कंसाइ़ रहे हैं यह पर आप तर आफ डिए यह इंग इंग इस विप नेल सिर्ट विप निए है यह हमारे पास यहां इस एक इस दूर को है इस वान भी आपको जिए नहीं दोनाइट देंगें देश्ट के साथ नहीं का रही है लिए अनी का लगी एदें के लिए जिन का चैनल thing लिए झाय आपके मस्सरे की काई खुदी में तो ही और कौह सी घॉझे कोई सी तोah कि रही होинки फेलाइब हों कि इस पी स्केयर कौंज आरी हैومने के सपर 22 पनाड़ नही एक 191 है । तो यहां प्लज्डोंन ऐसका प्लेट कर रहे हैं इसका इसका इस इधिए और बाइब जिरो-फॉइवन सेंटियम्टर होता है दो यह क्या क्या है तो यह आपके पास वर्णियर स्केल रेटिंग क्या आजाएगी जिरो पॉइंट सेंटी मीटर आपके पास क्या आजाती है वर्णियर स्केल रेटिंग आजाती है हम तोटल रेटिंग की बात करते हैं जो हमारे पास हमसे लेंडर यूज कर रहे हैं तो टोटल लेंड कि इन आप निया कहता है तो टोटल लेंड और सिलिंडर इस इकोई टू ने स्केल प्लस बनीक स्केल रेटि टोटल आपके पास अगें स्केल टू पॉइंट सेंटी मिटर प्लस जी रूपाइंट जीरोटल थे पास वाजाएगाड़ फॉइंट क ही एक और इसकी वेज़ेंट अगर जीरोट फ्यूंत उसकी वेलिव और यह आपके पास जीरोएगाड़RAY रहा है तो यहां कि आपने पास बलाई है तो यहां कि आपके पास बढ़ने हैं तो यहां से आपके पास पर अब आपके पास जाये रही है नहीं कॉंस्ट्रक्शन है और उसके बालवारी है कॉंस्ट्रक्ट